हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं Excel में एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे जो है आप नंबर टाइप करेंगे तो वो नंबर वर्ड में चेंज हो जाएगा। जो आप थीम्स, आप थंबनेल्स देख करके जान चुके होंगे। तो आइए पहले स्टार्ट पे क्लिक करते हैं और Excel खोलते हैं। Excel में जैसे हम किसी सेल में जाएं और सेल में हम वहाँ पे टाइप करें नंबर और वो नंबर हमारा चेंज हो जाए एक वर्ड में, उसके लिए हम क्या करेंगे, आल्ट के साथ F11 दबाएंगे और खोलेंगे हम विजुअल बेसिक। इस विजुअल बेसिक में इंसर्ट में जाके मॉड्यूल पे क्लिक करें और यहाँ पे हम एक कोड लिख देंगे। तो जैसा कि दोस्तों कोड ये लंबा चौड़ा यानी काफ़ी बड़ा है, तो इसको मैंने पहले से लिख करके यहाँ पे रख दिया है। उस कोड को हम क्या करेंगे, को सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे और उस विजुअल बेसिक में ले जा करके इसको हम पेस्ट करा लेंगे। पेस्ट करने के बाद इसको हम क्या करें, यहाँ पे सेव कर दें, यानी सेव बटन पे जाके क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम फाइल का कुछ भी नाम डाल करके और सेव पे क्लिक कर देंगे। यदि फाइल देखिए कह रहा कि फाइल ऑलरेडी पहले से ये हमारा सेव है, तो हमें क्या करना होगा, हमें दूसरा फाइल का नाम टाइप करना होगा। तो यहाँ पे मैं दूसरा फाइल का नाम टाइप कर दे रहा हूँ, जैसे एस एस, और हम चाहें तो यहाँ एक्सटेंशन भी चेंज कर सकते हैं। जैसे हम इसको इनबिल्ड करना चाहते हैं कि हमेशा के लिए इसमें काम करें, तो इसको Excel मैक्रो इनेबल करना होगा। अगर चाहते हैं इस वर्कबुक पे काम करें तो सेव करके एस करा लेंगे। तो ये सेव कर लिया। अब हम इसको बंद करते हैं। बंद करने के बाद हम चलते हैं अपने एम एस Excel में। हम अपने एम एस Excel को खोल लिए और जैसे हमारा लिखा गया है टू हंड्रेड, तो इसको मैं एक फार्मूला बनाया हूँ जिसका नाम है नम टू वर्ड। वो नम टू फार्मूला मैं इसमें लिखूंगा। देखिए नीचे लिख के आ चुका है, तो नीचे हम यहाँ पे एड्रेस दे देंगे और एंटर कर देंगे। अब देखेंगे तो ये टू हंड्रेड लिख करके आ गया। इसी प्रकार से हम कोई भी संख्या लिखते हैं और उस संख्या को हम चाहते हैं कि ये संख्या हमारा एक वर्ड में चेंज हो जाए, तो हम इसको ड्रैग कर देंगे, या हम फार्मूला के साथ भी यदि नंबर को लिखते हैं, जैसे नम टू वर्ड मैंने लिखा और इसके ब्रैकेट बना करके इसमें हम अगर जो नंबर को टाइप करते हैं और जैसे एंटर दबाएंगे और एंटर दबाते ही क्या हो जाएगा, यानी ये हमारा जो <clears throat> नंबर होगा एक वर्ड में चेंज हो जाएगा। देखिए मैंने लिखा एक सौ पच्चीस और जैसे एंटर मारा ये नंबर यानी कि लिख रहा है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ऐसे ही हमारे सीट में चाहे संख्या पहले से लिखी गई हो या हम चाहें तो फार्मूला के यानी कि लिखते समय भी उसको वर्ड में चेंज कर सकते हैं। देखिए मैं नंबर लिख करके आपको दिखा रहा हूँ कुछ। हमने एक बार फार्मूला अप्लाई किया और उसको हम क्या करते हैं, कॉपी कर देते हैं इन सभी नंबर पे। तो मैंने खींच दिया और ये कॉपी हो गया। अब आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी कर दें।